हेलो और वेलकम दोस्तों आप सभी का स्वागट है टेक्नोस के सबसे पहले एपिसोड में बेसिकली चैनल के इस सेग्मेन में हम बात करेंगे स्मार्टफोन, स्मार्ट टीवी, लैप्टॉप्स और ऐसे कहीं सारे अपकमिंग गैजेट के बारे में सो जाता दिन नहीं करते हो, लेट्स के इतर वीडियो, आप हर्स फ्रम टेक्निक मार्ट जावमी के तरब से हमें आज एक नहीं बल्कि डो अपडेट मेले हैं जो कि सबसे पहले हैं मीबेंट 5 और दूसरा अपडेट है उनके एक राउटर के बारे में मीबेंट 5 के बारे में जावमी क्लेम कर रहा है कि इस बार में मीबेंट 5 का अप्डेट है जो कि मीबेंट 5 का अपडेट है जो कि लांच होगा 11th of June को जो जो चाइना में सबसे पहले लांच होगा, अभी इंडियान उनिट कब आएगा कब हमें उसे रिव्यू करेंगे आप अपने बैंड को पिचर खितने जाखरे चाल भी उसके लिए उसके अपग्रेट करते हैं जिससे उसकी एक्रिटर बहुत ज्यादा बढ़ चुकी है और मुझे सबसे अच्छा फिल्चर लगा वुमेंस के बारे में जो कि उन्होंने एक नया वुमेंस मोर अंदर रखा है जिससे वह उसकी हर्ट ट्रेक कर सकते है और प्लास्ट फीचर है जो कि है स्पॉर्ट मुझा अगला जो अपडेट आठा है वह रेटमी राउटर के बार के साथ आता है और 256 MB की बड़ी सी RAM के साथ आता है जो कि मैस नेट्वर्ट के भी कैपेबल है अभी मसाला तो इतना सारा भर दिया है लेकिन अभी हम यूस करेंगे तभी पता चलेगा कि पफोर्मस कैसी है और डूसरा फैक्टर ये भी अफिक करेगा कि इंडिया में किस प् से sẽ करने वाला है जो कि बार बार टीकर पर स्마ट टीवी इंड़ स्माट प्राइस ऑर जो कि उसकी प्राइस का भी एक उन्होंने χोटा से लरा था में जो कि आफ प्राइस के इसकी पर 20,000 के अंडर में जरूरा आए इसे के साथ अगली अब्डेट निकल कहा थी है एपल की तरब से एपल आयोस 14 के अब्डेट के साथ-साथ एक फीचर एड़ करने वाला है जो कि आप फोन कोल्स और फेस्टाइम रेकोर्ड कर सकते है लेकिन एक छोटे से ट्विस्ट के साथ जो कि मुझे परस्टनली लगा कि यह थोड़ा अजीब है जब आप कॉल्ड रेकोर्डिंग को रेकोर्ड करने की सेटिक अनेबल करते हो तो आप उसे के साथ साथ पर्मिशन देखे हो जब आपने वह अप्शन अनेबल किया होगा मतलब यह तो यही बाठ हो गई तू मेरा काटेगा तो मैं भी तेरा काटेगा अगला अप्डेट एड़ा है एक्टीसी के तरब से जो कि हमें बहुत इस आलो बाद उनका नाम सुनने को मिल रहा है अप्डेट कुछी इस तरह से है कि वह अपना मिट्रेज फोन लांच करने के प्लानिंग कर रहा है जो कि है डिजर 20 प्रो और वह धड़ादर सर्टिफिकेशन ले रहा है वाइफाई सर्टिफिकेशन ले लिया ब्रूटूस सर्टिफिकेशन ले लिया जो कि उनका एक मिड्रेश फोन होगा और इसके साथ वह सायद स्नैप ड्रेगन 665 चिपसेट के साथ आयेगा अब भी वह कोई टीजर आता है या कोई क्या वह लीक आता है तबी बढ़ा चलेगा कि आए सीन क्या है लेकिन फोन जरूर आयेगा अगला अपडेट में मिलता है गैमिंग कॉंसोल के बारे में जो कि है प्लेस्टेशन 5 सोनी ने हल ही में जो उनका लांचिंग इवेट था प्लेस्टेशन 5 का जो कि था जून 4 को वह कैंसल हुआ था और अभी नया जो इवेंट प्लान कर रहे है वह है 11 जून 9 बजे जो उनको फॉर्स्ट अन्विल करेंगे अपने प्लेस्टेशन को सबके साम वह के तरफ से आज नहीं जो रहे है दो अपडेट जो कि है उनके स्मार्टफोन लांच के बारे में और दूसरा है उनके HMS Services के बारे में जो सबसे पहले हम बात करेंगे उनके स्मार्टफोन लांच जो कि उन्होंने इटले में किया है Huawei P Smart S के नाम से जो की है Rebranded Version of October 2019 में जो लांच हुआ था Android 10 S का ऐसा भी Huawei क्यों कर रहा है वह नहीं मालूब लेकिन उन्होंने फॉन्ट लांच कर लिया है जो कि त्रिपल गैमेरे सेटप के साथ और यह एक मिड्रेस फॉन रिसेंटली बहुत सारी कंट्रियों अतना खुद का जो एप है लेकिन अब Huawei ऐसा खुद प्लान कर रहा है तो गूगल की सर्विस को बिना यूज़ किये जो अपनी हमें से हुआवे मोबाल सर्विस उसे यूज़ करके अपने स्मार्टफोन में ऐसी एक एप डेवलोप कड़े की बात कर रहा है जो कि मुझे लगता है इंडिया में तो देखने को नहीं मिलेगी लेकिन चाइना में जरूर देखने को मिलेगी अगर कोई उसके रिलेटेड अपडेट आगे आता है तो मैं आपको जरूर बताऊँगा आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पूसंट है तो लाइक किजिए अपने डोस्तों में शेयर किजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब किजिए कि हम आगे ऐसे ही टैक मूज लाने वाले है और तब तक के लिए स्टे सेफ स्टे होम